नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके सामने एक और वीडियो लेकर आए हैं और ये वीडियो हो जाती है भारत की मिट्टियों से संबंधित, सोइल ऑफ इंडिया हो जाती है और इससे जो बनने वाले आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सब देखने को मिल जाएंगे आपको इसी वीडियो में। इसमें लगभग 70 से 80 प्रश्न आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से जुड़ सकते हैं, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। तो चलिए देर ना करते हुए बिल्कुल शुरू कर लेते हैं अभी से आज का हमारा पहला क्वेश्चन। तो ये हो जाता है भारत में लाल मिट्टी सामान्यतः कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? लाल मिट्टी की बात हो रही है, ये सामान्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है ये आपको बताना है। तो जो लाल मिट्टी पाई जाएगी भारत में वो पाई जाएगी दक्षिण पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 हो जाएगा, भारत कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? ये कई बार क्वेश्चन ट्रेंड करता है आपका एग्जाम में और ये आपसे पूछ लिया जाता है। आपकी परीक्षाओं में कई बार इस तरह के प्रश्न देखने को मिलते हैं, ठीक है। आपसे पूछा गया है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में मिट्टियों के प्रकार, तो ये हो जाते हैं आपके 8 प्रकार की मिट्टी हो जाती है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 3, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? भारत है हमारा, तो भारत में सर्वाधिक किस मिट्टी का विस्तार पाया जाएगा? तो ये पाया जाता है आपका जलोढ़ मिट्टी का, ठीक है। एलुवियल सोइल इसको कहा जाता है, जलोढ़ मिट्टी को। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा 4, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है, इसका प्रमुख कारण क्या है? क्या हो जाता है इसका प्रमुख कारण? विभिन्न प्रकार की मिट्टी पाई जाती है विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में, तो इसका जो प्रमुख कारण हो जाएगा वो हो जाता है आपका डी, यानी जलवायु संरचना और उच्चावच की जो विविधता होती है उस वजह से भारत में विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है और इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे भी जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 हो जाएगा, भारत में बंजर भूमि का सबसे बड़ा हिस्सा किस राज्य का है? बंजर भूमि का सबसे बड़ा हिस्सा किस राज्य का है? तो ये हो जाता है राजस्थान में, ठीक है। राजस्थान जो है ये आपका कुछ इस तरह से राजस्थान हो जाता है और राजस्थान में जो है आधे उस पर जो है ये मरुस्थल पाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सहारा मरुस्थल जो है वो आपका मिल जाता है आपको देखने को राजस्थान में, इसलिए कहा गया है कि भारत में बंजर भूमि का जो सबसे बड़ा हिस्सा है वो राजस्थान में पाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर छः हो जाएगा, दंडकारण्य क्षेत्र में मुख्यतः पाई जाती है। दंडकारण्य क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाई जाएगी? तो ये पाई जाती है आपकी लाल और पीली मिट्टियां पाई जाती है दंडकारण्य क्षेत्र में। इसके बाद सात नंबर की बात करेंगे, भारत की निम्नलिखित में से मृदाओं में कौन सी बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने के कारण निर्मित हुई है? कौन सी हो जाती है जो चट्टानों के टूटने फूटने के कारण निर्मित हुई है? तो ये हो जाती है आपकी रेगुर मिट्टी। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा आठ, पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? तो ये मिल जाता है चिकनी मिट्टी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। नाइन नंबर हो जाएगा हमारा, काली मिट्टी और किस काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? जो काली मिट्टी है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो काली मिट्टी को जाना जाता है आपका रेगुर मिट्टी के नाम से। कई बार जो है वनडे एग्जाम में ये क्वेश्चन देखा गया है। क्वेश्चन नंबर दस हो जाएगा, छत्तीसगढ़ के अधिकांश भाग की जो विशेषता है वो क्या हो जाएगी? छत्तीसगढ़ के अधिकांश भाग की विशेषता तो ये हो जाती है वहाँ पर लाल मिट्टी, ठीक है। ये लाल मिट्टी जो है वहाँ की विशेषता हो जाती है छत्तीसगढ़ की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हो जाएगा हमारा, कॉप मिट्टी यानी जो एलवीएम पाई जाती है ये कहाँ पाई जाती है? कॉप मिट्टी की बात की गई है तो ये पाई जाती है आपकी नदी घाटियों में, ठीक है। ये कॉप मिट्टी होती है, नदी घाटियों में ये पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह हो जाएगा, मृदा अपरदन रोका जा सकता है। मृदा अपरदन किस तरह से रोका जा सकता है ये आपको बताना है। तो ये रोका जाता है वृक्षारोपण करके या वन रोपण करके मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। ह्यूमस उदाहरण है, ह्यूमस किसका उदाहरण हो जाएगा? तो ये उदाहरण हो जाता है आपका जैविक कोलाइड का। ह्यूमस उदाहरण हो जाता है जैविक कोलाइड का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हो जाएगा, लावा मिट्टी पाई जाती है। तो लावा मिट्टी ये कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है आपकी मालवा के पठार में, ठीक है। लावा मिट्टी पाई जाती है मालवा के पठार में। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और ये वो क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह हो जाएगा, गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी जो जलोढ़ मिट्टी है वो क्या कहलाती है? गंगा के मैदानों की जो पुरानी मिट्टी है तो पुरानी मिट्टी कही जाती है बांगर, नई मिट्टी कही जाती है आपकी खादर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। रेगुड़ मिट्टी कहा जाता है, काली मिट्टी को कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह हो जाएगा, गंगा घाटी में बांगड़ मिट्टी पाई जाती है। गंगा घाटी में बांगड़ मिट्टी ये पाई जाती है, तो ये पाई जाती है बाढ़ की वर्तमान सीमाओं से ऊपर। ठीक है, बाढ़ की वर्तमान सीमाओं से ऊपर गंगा घाटी में बांगड़ मिट्टी पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा सत्रह, भारत का उत्तरी मैदान किससे बना है? उत्तरी मैदान जो बना है ये किससे बना हुआ है? तो भारत का जो उत्तरी मैदान है ये बना हुआ है आपका जलोढ़ मिट्टी से। ठीक है, ये आपका हो जाता है भारत, और ये है भारत का उत्तरी हिस्सा, और यहाँ से जो है काफ़ी नदियाँ जो बहती हैं, तो इसीलिए कहा गया है जलोढ़ मिट्टी से जो है बना हुआ है आपका भारत का उत्तरी मैदान। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह हो जाएगा, पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक है? पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक है? तो ये जो मात्रा हो जाएगी ये हो जाएगी कैल्शियम की। ठीक है, पश्चिमी राजस्थान में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और सारे क्वेश्चन आपको देख लेने हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हो जाएगा, निम्नलिखित राज्यों में किसमें भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि है? किसमें हो जाती है सबसे बड़ी लवणीय आर्द्रभूमि, ये आपको बताना है। तो लवणीय जो आर्द्रभूमि है ये आपकी हो जाएगी गुजरात में। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा बीस, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, ये आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन जो है रिपीट हो गया है, तो इसमें हो जाता है ये आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं आपकी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के हिसाब से। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा मृदा समूह लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर हो जाता है? कौन सा जिसमें लोहे की अधिकता पाई जाती है और उसके कारण जो है अनुर्वर हो जाती है मिट्टी, वो कौन सी हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी लेटेराइट। ठीक है, लेटेराइट में जो है ये लोहे की अधिकता पाई जाती है। ठीक है, इसलिए उसको अनुर्वरक भी कहा जाता है, उर्वरकता उसकी खत्म हो जाती है। क्वेश्चन नंबर बाईस हो जाएगा, गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाई जाएगी? तो ये कहलाई जाती है आपकी बांगर मिट्टी। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा ये तेईस, लेटेराइट मिट्टी प्राधान्य है। लेटेराइट मिट्टी प्राधान्य है, तो ये हो जाती है आपकी मालाबार और तटीय प्रदेशों में। मालाबार तटीय प्रदेशों में लेटेराइट मिट्टी जो है ये प्राधान्य मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर, मखरैला जिसको लेटेराइट भी कहा जाता है, इस मिट्टी का परिणाम होता है। इस मिट्टी का परिणाम क्या है जो मखरैला हो जाती है या इसको लेटेराइट भी कहा जाता है? तो ये हो जाती है आपकी काली मिट्टी। ठीक है, ये हो जाती है आपकी लेटेराइट।
क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा 25, और ये सोइल के जो है क्वेश्चन चल रहे हैं, ठीक है, और 70 से 80 क्वेश्चन के आसपास आपको मिलने वाले हैं इसी वीडियो में। सारे इंपॉर्टेंट है और ये कहीं ना कहीं आपसे पूछे भी गए क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 25 हो जाएगा, ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों में, ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों से किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका लाल मिट्टी का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा 26 नंबर, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है, तो रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा कहाँ हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी महाराष्ट्र में, ठीक है, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में हो जाती है। और रेगुर मिट्टी का जो एक अन्य नाम है वो हो जाता है इसका काली मिट्टी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। काली मिट्टी को और क्या कह सकते हैं? तो काली मिट्टी को एक कहा जाता है कपासी मिट्टी, ठीक है, क्योंकि इसमें कपास उगाई जाती है, इसको कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 27, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है, तो ये हो जाएगी आपकी जलोढ़ मिट्टी में, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी जो है सबसे ज़्यादा उर्वरक मानी जाती है और इसमें जो है उर्वरक की आवश्यकता नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा 28, निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्रफल पर विस्तृत है? अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है, ये कौन सी हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी काली मिट्टी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 29 हो जाएगा, क्षेत्रीय विस्तार और कृषि में महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टियों के प्रमुख वर्ग हैं। कौन से प्रमुख वर्ग हो जाते हैं क्षेत्रीय विस्तार और कृषि में महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टियों के? तो ये हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, यानी चार जो है प्रमुख वर्ग हो जाते हैं आपके क्षेत्रीय विस्तार और कृषि की दृष्टि से भारतीय मिट्टी हो गई। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 30, निम्नांकित अपरदन के प्रकारों में से किसके कारण चंबल खंड बना है? किसके कारण चंबल खंड बना है ये आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाता है वो हो जाता है आपका ऑस्टर सीट, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। लावा के प्रकार, लावा के प्रभाव से किस मिट्टी का निर्माण होता है? लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो ये हो जाती है आपकी काली मिट्टी। जब जो है ज्वालामुखी फटता है तो उसमें से जब लावा निकलता है तो वो जो है काली मिट्टी का रूप ले लेता है बाद में, क्योंकि वो मिट्टी जो है जल जाती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 32, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी होती है? ये हमने अभी आपको बताया है, काली मिट्टी हो जाती है कपास के लिए और इसको कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर।
क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा तैंतीस, भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? तो ये हो जाती है आपकी जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, ये महत्वपूर्ण मिट्टी हो जाती है। और ये जलोढ़ मिट्टी जो है सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी भी मानी जाती है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। आपसे ये पूछ लिया जाएगा भारत की सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी है, तो ये जलोढ़ मिट्टी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा थर्टी फोर, निम्न में से कौन सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी है? सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी कौन सी हो जाएगी? तो जो सर्वाधिक समृद्ध है वो भी आपकी मानी जाती है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा थर्टी फाइव, तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा कौन सी है? तटीय मैदानों में और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा कौन सी है? तो ये हो जाती है आपकी जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पुरानी जलोढ़ की बात की गई है तो ये जाना जाता है आपका बांगर, ठीक है, ये हो जाती है पुरानी जलोढ़। अगर आपसे पूछा जाएगा नई जलोढ़ तो नई जलोढ़ हो जाती है आपकी खादर मिट्टी, ठीक है, जो खादर वाली होती है वो हो जाती है नई और बांगर वाली हो जाती है आपकी पुरानी, रेगुड़ हो जाती है आपकी काली मिट्टी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर हो क्वेश्चन हो जाएगा हमारा सैंतीस, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो ये हो जाती है आपकी काली मिट्टी। क्वेश्चन को किसी भी तरह से आपको घुमा फिरा कर एग्जामिनर दे सकता है, ठीक है, आंसर इसका जो है यही रहेगा। थर्टी एट की बात करेंगे, निम्न में से किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? तो रेगुर मिट्टी हम आपको पहले ही बता चुके हैं, रेगुर मिट्टी ये हो जाती है आपकी काली मिट्टी, ठीक है, option number option number A हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। थर्टी नाइन की बात की गई है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है? जैव पदार्थों से भरपूर होती है मिट्टी, तो ये कौन सी होती है? तो ये हो जाती है आपकी जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। सबसे ज़्यादा उपजाऊ आपकी हो जाती है जलोढ़ मिट्टी। और सबसे ज़्यादा उपजाऊ ये क्यों हो जाती है? क्योंकि अपने साथ जो है ये अवसाद बहाकर लाती है, ठीक है, अवसादों को बहाकर लाती है ये जलोढ़ मिट्टी अपने साथ में, इसलिए ये जो है ज़्यादा उर्वरक हो जाती है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा चालीस, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? कौन सी मिट्टी हो जाएगी जो सिंचाई के लिए आवश्यकता नहीं होती है? तो ये मिट्टी हो जाती है आपकी काली मिट्टी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर।
क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा इकतालीस, धान की खेती के लिए सर्वाधिक आदर्श मृदा कौन सी है? धान की खेती के लिए सर्वाधिक आदर्श मृदा आपसे पूछी गई है, तो ये हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, जलोढ़ मृदा हो जाती है धान की खेती के लिए सर्वाधिक आदर्श मिट्टी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए जो है उपयुक्त है? चाय के बागानों के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी हो जाएगी? तो ये हो जाती है अम्लीय मिट्टी। उस मिट्टी में अम्ल पाए जाते हैं, ठीक है, चाय की बागानों के लिए उपयुक्त भी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा 43, सामान्यतः फसलें उगाने के लिए उर्वरक भूमि का जो पीएच मान है वो लगभग कितना होना चाहिए? सामान्य फसलें उगाने के लिए पीएच मान होना चाहिए आपका 6 से 7, ठीक है, 6 से 7 पीएच मान होगा तो सामान्य फसलें उसमें उगाई जा सकती हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 44 हो जाएगा, किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है वो कौन सी हो जाती है? तो ये हो जाएगी काली मिट्टी, जिसमें कार्बनिक पदार्थों की अधिकता पाई जाती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 45, भारत की सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है भारत में? भारत में सबसे अधिक मिट्टी पाई जाती है तो ये पाई जाती है आपकी जलोढ़ मिट्टी। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हमारा 46 नंबर, मिट्टी की रचना असामान्यतः निम्नलिखित प्रक्रिया होती है। निम्नलिखित प्रक्रिया द्वारा होती है मिट्टी की रचना। तो ये जो प्रक्रिया होती है ये होती है आपकी निक्षेपण की, ठीक है, निक्षेपण की प्रक्रिया होती है। मिट्टी की रचना असामान्यतः निम्नलिखित प्रक्रिया द्वारा होती है। इसके बाद आ जाता है हमारा 47 नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से मिट्टी का कौन सा वर्ग भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल फैला है? मिट्टी का कौन सा वर्ग हो जाएगा जो सर्वाधिक क्षेत्रफल फैला है, ये आपको बताना है। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल फैला है, ये फैला है आपका जलोढ़ मिट्टी का जो वर्ग है, ये सर्वाधिक क्षेत्रफल फैला है भारत के, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। यहाँ बात करेंगे 48 के बारे में। गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। जो गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी है वो क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है बांगर, ठीक है। बार बार जो है क्वेश्चन बदल बदल का जो है ये रिपीट हो रहे हैं। 49 की बात की गई है, निम्नलिखित में किस प्रकार की मृदा की जल धारण क्षमता सबसे कम होती है? जो जल धारण क्षमता है वो सबसे कम होती है।
तो ये हो जाएगी आपकी जो बलुई दोमट मिट्टी होती है, इसकी जल धारण की जो क्षमता है वो सबसे कम होती है। अगला क्वेश्चन हमारा पचास नंबर हो जाएगा। मृदा क्षरण निम्नलिखित द्वारा रोका जा सकता है। मृदा क्षरण निम्नलिखित द्वारा रोका जा सकता है। तो ये रोका जाता है आपका अच्छे पौधे पेड़ लगाकर रोका जा सकता है आपका मृदा क्षरण को, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं वन रोपण को जो है, वन रोपण से जो है मृदा का क्षरण रोका जा सकता है, या वृक्षारोपण भी आप इसको कह सकते हैं। क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 51, मृदा लवणता की स्थिति में किस तत्व की परत सतह पर नहीं पाई जाती है? किस तत्व की परत सतह पर नहीं पाई जाती है? तो ये पाई जाती है आपकी नाइट्रोजन की जो परत है, ये आपकी नहीं पाई जाती है मृदा लवण में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 52, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित होता है? मृदा अपरदन से सर्वाधिक जो है प्रभावित होता है वो कौन सा क्षेत्र हो जाएगा? तो ये क्षेत्र हो जाता है आपका चंबल की जो घाटी है, ये हो जाता है आपका correct answer. Option C is the correct option. सर्वाधिक मृदा अपरदन होता है। क्वेश्चन हो जाएगा 53, पहाड़ी भागों के भू अपरदन का मुख्य कारण क्या है? पहाड़ी भागों के भू अपरदन का मुख्य कारण आपसे पूछा गया है। तो इसमें जो है अतिचारण हो जाता है, दोषपूर्ण कृषि पद्धति हो जाती है, वन विनाश भी हो जाता है, ठीक है। ये पहाड़ी भागों में भू अपरदन के मुख्य कारण हो जाते हैं और इस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, यानी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 54, पर्वतीय स्लोपों पर मृदा अपरदन को किस प्रकार नियंत्रित किया जा सकता है? मृदा अपरदन किस तरह से होगा ये आपने पिछले क्वेश्चन में देख लिया है, इसको नियंत्रित कैसे किया जा सकता है ये आपको इस क्वेश्चन में देखना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाता है वो हो जाता है आपका समुच्चय रेखीय जुताई। जो समुच्चय रेखीय जुताई होती है उससे मृदा अपरदन को नियंत्रित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 55, पद मृदा परीक्षण निम्न में से किससे संबंधित है? किससे संबंधित हो जाएगा पद? तो ये संबंधित हो जाता है मृदा में पोषक तत्वों की बहुत कमी हो जाने से, ठीक है, बहुत कमी हो जाने से संबंधित हो जाएगा पद मृदा परीक्षण। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा 57, कथन ये कहता है घने वनस्पति आवरण वाली पहाड़ियों पर भारी मृदा अपरदन नहीं होता है। घने आवरण वाली पहाड़ियों पर भारी मृदा अपरदन, तो ये ऑप्शन हो जाता है आपका करेक्ट। कारण की बात करेंगे, वनस्पति आवरण, जो वनस्पति का आवरण होता है वर्षा के जल से अंतःस्पंदन तथा मृदा स्पंदन में सहायक होता है, तो ये भी हो जाता है आपका करेक्ट। दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और दोनों करेक्ट किस में दिखाए गए हैं, तो ये दिए गए हैं ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है ए की सही व्याख्या भी करता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर।
अगला क्वेश्चन हमारा 58, लेटेराइट मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। जो लेटेराइट मिट्टी है उसका प्रयोग किया जाएगा, तो ये किया जाएगा आपका सी यानी भवन निर्माण के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। 59 की बात की गई है, गंगा के मैदान में मृदा की उर्वरकता के बने रहने के कारण क्या हो जाते हैं? गंगा के मैदान में मृदा की जो उर्वरकता बने रहने के कारण है वो हो जाते हैं आपके वार्षिक बाढ़ और नवीन जलोढ़ मृदा का जमाव, ये हो जाता है गंगा के मैदान में। इसके बाद हो जाता है हमारा 60, उत्तर प्रदेश में निम्न में से कौन सी मिट्टी का क्षेत्र अधिक है? ये उत्तर प्रदेश के लिए स्पेशल क्वेश्चन हो जाता है, मिट्टी का क्षेत्र अधिक है कौन सी मिट्टी का? तो उत्तर प्रदेश में जो है गंगा आ जाती है, उसके बाद यमुना आ जाती है, और भी बहुत सारी जो है रामगंगा, घाघरा, गंडक, ये सभी जो हैं आपकी नदी आ जाती हैं उत्तर प्रदेश में, और इसीलिए जो है वहाँ पर जो है जलोढ़ मिट्टी का जो है प्रभाव ज़्यादा देखा जाता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा क्षेत्र हो जाता है आपका जलोढ़ मिट्टी का, और जलोढ़ मिट्टी कहते हैं जो नदियाँ जो है अपने साथ बहा कर लाई गई मिट्टी होती है उसको जलोढ़ मिट्टी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा इकसठ, मृदा निर्माण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? जो मृदा निर्माण की प्रक्रिया है वो कहलाती जाती है आपकी मृदा जनन। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हमारा हो जाएगा बासठ, सिक्सटी टू, सर्वाधिक उपजाऊ मृदा मानी जाती है। कौन सी हो जाएगी जो सर्वाधिक उपजाऊ मृदा मानी जाती है? तो ये भी हो जाती है आपकी जलोढ़ मिट्टी, क्योंकि जलोढ़ मिट्टी जो है अपने साथ अवसादों को बहाकर लाती है, ठीक है, इससे उसकी उर्वरकता बढ़ जाती है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा 63, काली मृदा का एक अन्य नाम क्या हो जाएगा? क्वेश्चन आपसे किसी भी तरह से पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। एग्जामिनर जो है काफ़ी तेज़ होता है, आपको जो है बदल बदल कर क्वेश्चन देता है, क्वेश्चन वही होता है, केवल आपको जो है समझना है बस। काली मृदा का अन्य नाम आपसे पूछा गया तो ये हो जाता है रेगुड़ मिट्टी, ठीक है, रेगुड़ मिट्टी हो जाता है काली मिट्टी का अन्य नाम। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 64, कपास की पैदावार के लिए कौन सी मिट्टी अच्छी मानी जाती है? कपास के लिए अच्छी मिट्टी कौन सी मानी जाती है? तो ये मानी जाती है आपकी काली मिट्टी। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हमारा 65 नंबर, वह कौन सी मृदा है जो चीड़ की एवं देवदार के वृक्षों की उगने के लिए मानी जाती है? कौन सी मिट्टी में चीड़ व देवदार के वृक्ष उगते हैं? तो ये जो मिट्टी हो जाती है ये हो जाती है आपकी पर्वतीय मिट्टी, ठीक है, क्योंकि चीड़ और देवदार के जो वृक्ष हैं ये पर्वतों पर ही उगते हैं, तो पर्वतीय मिट्टी की आवश्यकता होती है इन दोनों वृक्षों के लिए। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 66 नंबर, मरुस्थलीय मृदा में मुख्य रूप से किस फसल की पैदावार की जाती है? जो मरुस्थलीय मृदा है उसमें मुख्य रूप से किस फसल की पैदावार की जाती है? तो ये की जाती है आपकी बाजरे की। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा 67 नंबर, वनस्पति में रहित भागों में वर्षा के कारण बनने वाली गहरी नालियाँ कहलाती हैं। ये क्या कहलाई जाएंगी जो नालियाँ बन जाती हैं वर्षा के कारण बनने वाली गहरी नालियाँ? ये कहलाती हैं आपकी अवनलिका अपरदन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर।
68 की बात की गई है, भारत में मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? भारत में मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित राज्य हो जाता है तो ये हो जाता है आपका सी यानी राजस्थान। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 69 नंबर, भारत की दूसरी विशालतम मृदा कौन सी है? भारत की दूसरी विशालतम मृदा हो जाती है आपकी लाल मृदा। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा 70 नंबर, पीट मिट्टी मुख्यतः पाई जाती है। जो पीट मिट्टी है ये मुख्यतः कहाँ पाई जाएगी? तो ये पाई जाती है आपकी गुजरात में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। इस वीडियो में आपको लगभग 80 के आसपास क्वेश्चन मिलने वाले हैं और सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए हो जाते हैं इंपॉर्टेंट। वायु से उड़कर दूसरे स्थान पर पहुंचने वाली मृदा क्या कहलाती है? जो वायु से उड़कर दूसरे स्थान पर पहुंचने वाली मृदा है उसको क्या कहा जाएगा? तो उसको कहा जाता है आपका वातोड़ मृदा। ठीक है, ये वातोड़ मृदा हो जाएगी जो वायु से उड़कर दूसरे स्थान पर चली जाती है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 72, मैंग्रोव व वनस्पतियों के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त मानी जाती है? मैंग्रोव व वनस्पतियों के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है? तो ये हो जाती है आपकी दलदली मिट्टी। मैंग्रोव वनस्पति जो है सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है सुंदरवन में। सुंदरवन के डेल्टा में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी। ये सुंदरवन का डेल्टा हो जाता है आपका पश्चिमी बंगाल में। ठीक है, और वहाँ पर जो है दलदली मिट्टी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा हो जाता है 73, लंबे समय तक अवधि की कृषि प्रक्रियाओं के फलस्वरूप भारतीय मृदाओं में क्या हो जाएगा? आगे आपको इस सेंटेंस को पूरा करना है। लंबे समय अवधि की कृषि प्रक्रियाओं के फलस्वरूप भारतीय मृदाओं में पोषक तत्व जो है ये घट जाते हैं। जब एक ही समय तक आप जो है कृषि करते रहते हैं एक ज़मीन पर, उसके जो है पोषक तत्व घट जाते हैं। इसलिए कहा जाता है अगर आपने इस बार जो है गेहूं लगाया तो अगली बार दूसरी फसल लगेगी, उससे अगली बार जो है फिर दूसरी फसल लगेगी। ऐसा नहीं है आपने जो है इस साल गेहूं लगाया अगले साल भी गेहूं लगेगा और अगले साल भी गेहूं लगेगा। तो इस तरह से जो है मिट्टी की जो उर्वरकता है वो वहाँ से जो है ख़त्म हो जाएगी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 74 नंबर, भारत की निम्न मिट्टियों में कौन बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण निर्मित हुई है? कौन हो जाती है बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण निर्मित? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये हो जाता है आपका रेगुर मिट्टी। ठीक है, रेगुर मिट्टी हो जाती है बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण निर्मित। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 75, किसकी प्रचुरता के कारण लाल मिट्टी का रंग लाल दिखता है? किसकी प्रचुरता हो जाती है, किसकी अधिकता पाई जाती है जिसके कारण आपकी जो मिट्टी है वो लाल कलर की दिखाई देती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है आपका लोहे की प्रचुरता के कारण जो है लाल मिट्टी का रंग आपको देखने को मिल जाता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा 76 नंबर, उष्णकटिबंधीय चर्नोजम के नाम से जानी जाती है। ये कौन सी मिट्टी है जो उष्णकटिबंधीय चर्नोजम के नाम से जानी जाती है? तो ये भी हो जाती है आपकी काली मिट्टी। काली मिट्टी यानी रेगुर मिट्टी, काली मिट्टी यानी कपासी मिट्टी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 77, भारत में कृषि योग्य भूमि में लवणीयता वृद्धि का प्रमुख कारण क्या है? भारत में कृषि योग्य भूमि में लवणीयता का वृद्धि का प्रमुख कारण क्या है? तो ये हो जाता है सिंचाई की अधिकता, ठीक है, ये ऑप्शन हो जाता है आपका बी, ये हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 78। सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हैं, सारे क्वेश्चन आपको देख लेने हैं। उर्वरक के लिए अत्यधिक प्रयोग होता है, उर्वरक के लिए अत्यधिक प्रयोग किसका हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका डी यानी उपयुक्त सभी का। मृदा प्रदूषण का भी हो जाएगा, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण, ठीक है, उर्वरक के लिए अत्यधिक प्रयोग आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा हो जाता है 79 नंबर, भारत की निम्नलिखित मिट्टियों में कपास की खेती के लिए कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त हो जाती है? कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त हो जाएगी कपास की खेती के लिए? तो ये हो जाती है आपकी रेगुर मिट्टी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा 80, लेटेराइट मिट्टी की प्रधानता होती है। लेटेराइट मिट्टी की जो प्रधानता है वो कहाँ हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी बघेलखंड में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हमारा 81, अत्यंत सूक्ष्म कणों वाली मिट्टी है। कौन हो जाएगी अत्यंत सूक्ष्म कणों वाली मिट्टी? तो ये हो जाती है चीका मिट्टी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अत्यधिक सूक्ष्म कणों वाली ये मिट्टी मानी जाती है। इसके बाद ये हो जाता है हमारा लाल मिट्टी के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? लो ऑक्साइड की उपस्थिति में इसका रंग लाल होता है, तो ये तो आपका हो जाता है करेक्ट। लो ऑक्साइड की उपस्थिति में इसका रंग जो है लाल हो जाता है, लाल मिट्टी का। यह शुष्क और आर्द्र क्षेत्रों में पाई जाती है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। शुष्क में भी पाई जाएगी और आर्द्र में भी पाई जाएगी। इसके बाद यह अधिकांश का जो है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में पाई जाती है, ये भी करेक्ट हो जाता है। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में पाई जाती है आपकी लाल मिट्टी। ऑप्शन डी हो जाएगा यह मिट्टियाँ नदी घाटी में पाई जाती है, तो ये गलत हो जाएगा, ये मिट्टी जो है ला नदी घाटी में नहीं पाई जाएगी। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, कौन सा युग्म सही नहीं है? 83 की बात करेंगे, कौन सा युग्म सही नहीं है ये आपको बताना है। काप मिट्टी की बात करेंगे, ये आपकी हो जाती है उत्तर प्रदेश से संबंधित। लेटेराइट मिट्टी आपकी पंजाब से संबंधित नहीं है, ये गलत हो जाएगा। काली मिट्टी आपकी महाराष्ट्र से संबंधित हो जाती है। लाल मिट्टी और पीली मिट्टी जो है तमिलनाडु से संबंधित हो जाएगी। तो आपसे जो है पूछा था कौन सा युग्म सही नहीं है, तो बी हो जाएगा जो आपका सही नहीं है। आज का हमारा वीडियो समाप्त होता है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।